कहानी अब तक विमला अपने कमरे में सो जाती है और सुबह जब वह उठती है तो वह अपने देवर के कमरे में होती है, जिससे घर में हंगामा हो जाता है। अब आगे, विमला का देवर रोज़ शाम को विमला के लिए कोई ना कोई खाने पीने की चीज़ लेकर आता था। पवन के हाथ की लाई हुई चीज़ विमला को बहुत पसंद आती थी, लेकिन विमला ने एक चीज़ नोटिस की थी कि जब भी वह अपने देवर की लाई हुई चीज़ खाती तो उसे बहुत ज़्यादा नींद आती थी और उसके बाद जब विमला की आँख खुलती तो वह अपने देवर के कमरे में मिलती थी और फिर देवर आंगन में चारपाई पर सोता था और कहता कि मुझे खुले में सोना अच्छा लगता है। एक दिन विमला अचानक से बेहोश हो गई। जब डॉक्टर ने विमला को देखा और चेकअप किया तो पता चला वह माँ बनने वाली है। विमला का देवर भी इस बात से बहुत खुश था। जब विमला का पति घर आया तो विमला ने ये खबर अपने पति को बताई। पति खुश होने की बजाय दुखी हो गया और कमरे में चला गया। विमला ने कई बार पूछा कि तुम इस खुशखबरी से खुश क्यों नहीं हो? उसके पति ने उस वक्त विमला को कुछ नहीं बताया। कुछ दिन इसी तरह निकल गए। एक दिन पवन बाजार से अपनी भाभी के लिए जलेबी लेकर आया। विमला ने उस दिन देवर के हाथ से लाई हुई जलेबी नहीं खाई और ऐसे ही सो गई। उस दिन विमला का पति घर पर नहीं था। विमला ने वो जलेबी फ्रिज में रख दी। उसके बाद वो अपने कमरे में आकर सो गई। लेकिन आज जो विमला के साथ हुआ वह उस पर बहुत हैरान थी, क्योंकि विमला को नींद में कुछ ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसे किसी ने अपने गोद में उठाने की कोशिश कर रहा हो। विमला ने हल्की सी आंख खोलकर देखा तो पता चला ये उसका देवर था। वो विमला को उठाकर अपने कमरे में ले गया। थोड़ी देर बाद विमला का पति भी कमरे में आकर बैठ गया। उसने देखा कि विमला अपने कमरे में मौजूद नहीं थी, बल्कि अपने देवर के कमरे में मौजूद थी। विमला जाग रही थी, बस वह सोने की एक्टिंग कर रही थी ताकि उसके देवर को शक ना हो कि विमला जाग रही है। विमला का देवर समझ रहा था कि वह सो रही है। विमला को बिस्तर पर लिटाकर जो उसके साथ करना शुरू किया, उसे देखकर विमला के पैरों तले से जमीन निकल गई। विमला ने शोर मचा दिया और खूब जोर जोर से चिल्लाने लगी। चिल्लाने की आवाज़ सुनकर विमला का पति देवर के कमरे में आ गया। पवन भी विमला को चिल्लाता हुआ देखकर घबरा गया। फिर जो सच्चाई सबके सामने आई वो विमला के लिए बिल्कुल भी बर्दाश्त करने के काबिल नहीं थी। विमला ने अपने पति को बताया कि पवन मुझे अपनी गोद में उठाकर अपने कमरे में ले आया है और मेरे साथ गलत हरकत कर रहा था। विमला का पति बड़ी हैरानी से अपने भाई की तरफ देखने लगा। विमला ने पवन से कहा कि मैं समझ गई थी कि तुम बाजार से मेरे लिए अक्सर जलेबी लेकर क्यों आते थे। तुम जलेबी में बेहोशी की दवा मिला देते थे, जिसको खाकर मैं सो जाती थी और फिर तुम मेरे साथ इतनी घटिया हरकत करते थे। विमला के पति को विमला पर विश्वास नहीं हो रहा था। तब विमला ने फ्रिज में रखी हुई जलेबी दिखाई और कहा कि आज मैंने इनकी लाई हुई जलेबी नहीं खाई, इससे मुझे सारी कहानी पता चल गई। अपने भाई की यह हरकत देखकर विमला का पति हैरान था। अब वह समझ गया था कि विमला के पेट में जो बच्चा पल रहा है वह भी उसके भाई का है।